प्रभु यीशु मसीह के पवित्र नाम में आप सबों को नमस्कार। मैं Saji Bhilaiwala. पिछले संदेश में हमने मनन किया एक अच्छी आदत के बारे में, वचन पढ़ना और ध्यान मनन करने के बारे में। हम उन कार्यों को आदत कह सकते हैं जिन्हें हम बार-बार करते हैं, हमेशा करते हैं। इन्हें करने के लिए हमें किसी बाहरी प्रेरणा की जरूरत नहीं होती, किसी को बोलने की जरूरत नहीं पड़ती कि यह करो, अगर यह करना हमारी आदत है। और यह बदलती भी बड़ी मुश्किल से है। हम अपने आप करते जाते हैं इन चीजों को। आदतों को बनने में वक्त लगता है और बदलने में भी वक्त लगता है। आदतें ही हमारी जीवन शैली को परिभाषित करती है, या यूँ कह लो आदतें हमारी जीवन शैली का एक भाग है। कई आदतों का प्रभाव हमारे बाकी जीवन भर पर भी पड़ता है। एक सफल मसीही जीवन के लिए, जयवंत मसीही जीवन के लिए एक और आदत जरूरी है, वो है परमेश्वर पर भरोसा रखना। हर हाल में उस पर भरोसा रखना हमारी आदत बननी चाहिए। भजन सैंतीस आयत सात में यूँ लिखा है, धीरज से उस पर आसरा रख, उस व्यक्ति के कारण न कुढ़ जिसके काम सफल होते हैं और जो बुरी युक्तियों को निकालता है। परमेश्वर पर भरोसा करने और उसे आसरा बनाने की आदत जब हम बनाते हैं, तब हमारा दूसरों के कारण कुढ़ना कम हो जाता है या खत्म हो जाता है। यानी हमारी एक आदत का प्रभाव हमारे जीवन के दूसरे क्षेत्र में भी पड़ता है। जब हम दूसरे को देखते हैं जो बुरी युक्तियों से सफल होते हैं, तब हम कुढ़ने लगते हैं। इस कुढ़ने में थोड़ी ईर्ष्या, थोड़ा क्रोध, थोड़ी शिकायत होती है खुदा के प्रति। देखो फलाना बहुत सफल है, बहुत पैसा है उसके पास, कर्म तो उसके बिल्कुल खराब है। अगर मैं और आप परमेश्वर पर भरोसा रखते हैं, हमारा आसरा वो है, तो हम में से यह कुढ़ने का भाव, ईर्ष्या और क्रोध, शिकायत का बोध निकलता जाएगा। परमेश्वर पर भरोसा रखना, उसे अपना आसरा बनाए रखना हमारी आदत होने पाए, जीवन शैली का हिस्सा होने पाए इस नए साल में। एक और आदत है जिसका जिक्र मैं इधर करना चाहता हूं, वो है देना। परमेश्वर को देना, मनुष्यों को भी देना।
लूका छह अध्याय में हम पढ़ते हैं, दिया करो तो तुम्हें भी दिया जाएगा। पूरा नाप दबा दबा कर, हिला हिला कर और उभरता हुआ तुम्हारी गोद में डालेंगे। जिस नाप से तुम नापते हो, उसी से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा। परमेश्वर की सेवकाई के लिए उसके दासों को, जरूरतमंदों को जब हम देते हैं, अपने साथी मनुष्यों की जब हम सहायता करते हैं, तभी जान लें आपके ज़रूरत के वक्त खुदा आपसे मुँह नहीं मोड़ेगा, वो आपको भी भरपूरी से देगा। इस बरस हम इन आदतों को बनाएँ, इसमें प्रभु हमारी सहायता करें। परमेश्वर के वचन का ध्यान मनन करें, परमेश्वर पर भरोसा रखें और परमेश्वर को दें। प्रभु हम सबको आशीष दे। आमीन।